48 घंटे, महज 48 घंटे, 48 घंटों के अंदर सरकार बैकफुट पर आ गई है। और सरकार, Modi सरकार के खासम खास सांसद बृजभूषण शरण सिंह जो ये कह रहे थे कि दबदबा तो है, दबदबा तो रहेगा, वही बृजभूषण शरण सिंह अभी अभी कुछ देर पहले जेपी नड्डा से मिलने के लिए पहुंचे हैं। और यही बृजभूषण शरण सिंह अब इनको लेकर के पहलवानों की जो सबसे बड़ी मांग है कि जेल भेजा जाए इसको, अब उस पर कवायद शुरू हो चुकी है। और सवाल यही है कि बृजभूषण शरण सिंह को जेल भेजने की जो पहलवानों की सबसे बड़ी मांग थी, क्या अब उस पर गौर किया जाएगा या सरकार इसको हेडलाइन मैनेजमेंट के तरीके से खेल रही है? खबर बड़ी दिलचस्प है। जेपी नड्डा से बृजभूषण शरण सिंह वो अभी अभी मिलने के लिए पहुंचे हैं, तो क्या कुछ होने वाला है? क्या कोई बड़ी खबर उसका इंतजार है? क्या केवल और केवल यह हेडलाइन मैनेजमेंट के लिए किया गया है? सवाल बहुत दिलचस्प है। खबर पहले मैं आपको बताता हूं, 48 घंटे में सरकार ने फैसला पलटा है। कुश्ती महासंघ का चुनाव रद्द कर दिया गया है। डब्ल्यूएफआई के सारे फैसलों पर रोक लगाई गई है। बृजभूषण को तगड़ा झटका लगा है। बृजभूषण शरण सिंह इस वक्त जेपी नड्डा से मिलने के लिए पहुंचे हैं। बृजभूषण को जेल भेजा जाएगा क्या? सबसे अहम सवाल ये। बृजभूषण पर महिला पहलवानों ने यौन शोषण के आरोप लगाए थे। बृजभूषण पर आरोप साबित करने को काफी सबूत दिल्ली पुलिस ने अदालत में यह दलील दी थी। दिल्ली पुलिस ने अदालत में कहा था कि बृजभूषण पर आरोप साबित करने के लिए काफी सबूत है, लेकिन वो मामला ठंडे बस्ते में डाल दिया गया था। तो क्या अब उस ठंडे बस्ते से वो मामला बाहर आ रहा है और सीधे तौर पर बृजभूषण शरण सिंह को bjp ने संदेश दे दिया है और इसीलिए वो जेपी नड्डा से मिलने के लिए पहुंचे हैं। और एक बड़ी खबर मैं आपको यह भी बताऊंगा, बृजभूषण शरण सिंह ने संन्यास लेने की बात भी बोली है। बृजभूषण शरण सिंह कह रहा है कि अब उनका भी संन्यास तो मेरा भी संन्यास। तो क्या बृजभूषण शरण सिंह कॉम्प्रोमाइज करने की स्थिति में आ गया है? जो बृजभूषण शरण सिंह अभी तक ये कह रहा था कि दबदबा तो है और दबदबा रहेगा, वही बृजभूषण क्या अब बैकफुट पर ना केवल बल्कि अब कॉम्प्रोमाइज करने की स्थिति में कि देखो जेल भेजने से मेरे को रोक दो, जेल मत भेजो, मैं एक कुश्ती फेडरेशन और एक कुश्ती का पूरा तामझाम छोड़ करके अलग हो जाता हूं। तो क्या बृजभूषण शरण सिंह अब इस पॉइंट पर आकर के खड़ा हो गया है? सबसे बड़ा सवाल यह है। बृजभूषण शरण सिंह की कुश्ती महासंघ का चुनाव रद्द करने के बाद में अभी अभी जो पहली प्रतिक्रिया आई है वो जरा सुनिए। केंद्रीय खेल मंत्रालय ने भारतीय कुश्ती महासंघ की नवनिर्वाचित संस्था पूर्व डब्ल्यूएफआई प्रमुख बृजभूषण शरण सिंह को निलंबित किए जाने पर कहा कि संजय सिंह मेरे रिश्तेदार नहीं हैं। नंदनी नगर में अंडर 15 अंडर 20 नेशनल आयोजित करने की घोषणा यह सुनिश्चित करने के लिए की गई थी कि खेल आयोजन फिर से शुरू हो। अब ये नंदनी नगर क्या है, मैटर क्या है, मैं आपको बताऊंगा। लेकिन बृजभूषण शरण सिंह पहली बार बैकफुट पर आते हुए हाथ खड़े कर रहा है। बृजभूषण शरण सिंह कह रहा है कि ये संजय सिंह जो जीत करके आए हैं ये कोई मेरे रिश्तेदार नहीं है। और यही संजय सिंह नारे लगवा रहे थे चुनाव में कि संजय भैया क्या लेकर के चले, संजय भैया बृजभूषण की खड़ाऊ लेकर के चले। ये नारे लग रहे थे साहब। और अब देखिए वक्त कैसे तेजी से बदलता है। बृजभूषण शरण सिंह कह रहा है कि मेरा रिश्तेदार नहीं है संजय सिंह। और नंदनी नगर वो क्षेत्र, वो इलाका जहां पर टूर्नामेंट की घोषणा की गई, बृजभूषण शरण सिंह का इलाका जिसको लेकर के पहलवानों की तरफ से आपत्ति दर्ज कराई गई, आगे मैं आपको दिखाता हूं। बृजभूषण शरण सिंह कह रहा है कि ये इसलिए कराई गई ताकि दोबारा से टूर्नामेंट शुरू हो सके। तो क्या हिंदुस्तान में और कोई जगह नहीं मिली थी? आपने उन लोगों को हाशिए पर धकेलने की कोशिश की। वो पहलवान, महिला पहलवान अपने संन्यास का ऐलान कर रही थी और आप अपनी हिकड़ी दिखा रहे थे उनको। आप कह रहे थे कि साहब टूर्नामेंट होगा तो यहीं पर होगा, और यही दबदबा था, यही दबदबा था कि देखो कैसे भी करो टूर्नामेंट भी हम यहीं कराएंगे, आदमी भी हमारा जीतेगा, कुर्सी हमारे यहां पर ही रहेगी, कुश्ती भी यहीं रहेगी और कुर्सी भी यहीं पर रहेगी। अब कुश्ती जिसको करने करनी है वो इस कुर्सी को आकर के पहले सलाम करे, जो कुश्ती करना चाहता है वो बृजभूषण की कुर्सी को सलाम करे। एक तरह से सीधे तौर पर यह संदेश बृजभूषण शरण सिंह उसके आदमी ये देने की कोशिश कर रहे थे। लेकिन अब बृजभूषण शरण सिंह के तेवर बदलते हुए नजर आ रहे हैं। बृजभूषण शरण सिंह कह रहा है कि मेरा रिश्तेदार नहीं है। अब दूसरा देखिए, डब्ल्यूएफआई के पूर्व अध्यक्ष बृजभूषण शरण सिंह वो कह रहे हैं कि मैं काम करता रहूंगा, हम एकेडमी चलाते रहेंगे, एकेडमी में 100-150 बच्चे हैं, मैंने खुद कुश्ती खेली है, कुश्ती के बल पर आज यहां तक पहुंचा हूं, हम अपनी एकेडमी बंद नहीं करेंगे। बृजभूषण शरण सिंह कह रहा है कि उनका संन्यास हो गया तो मेरा भी संन्यास। पहलवानों का नाम लेते हुए कह रहा है कि उन्होंने संन्यास ले लिया तो मैं भी संन्यास लेने की यहां से जो है वो ऐलान कर देता हूं, लेकिन हाँ एकेडमी तो मेरी चलती रहने दो, उसमें डेढ़ सौ डेढ़ सौ बच्चे हैं। दरअसल ये एकेडमी नहीं है, इसको आप गौर से समझिए, ये एकेडमी नहीं है बल्कि ये बृजभूषण शरण सिंह की बताया ये जाता है एक तरह की दुकान है। ये आरोप बृजभूषण शरण सिंह के ऊपर लगते हैं ताकि इसके अंदर इस एकेडमी में बच्चों को लाया जाए और उनसे फिर आप जानते हैं किस तरह से पैसा वसूली, फीस वसूली और ये सब कुछ होता है कि फीस के नाम पर, और उसके बाद में वहां से ही प्लेयर जो है फिर आगे बढ़ाया जाए और वहीं से प्लेयरों को जो है वो फिर आगे निकाला जाए। तो ये सारा समीकरण, राजनीति बड़ी निर्मम होती है साहब, उसमें कब कौन कहां से क्या चले पता नहीं चलता है। लेकिन इस मामले पर अभी-अभी जो प्रतिक्रिया निकल करके सामने आई है, साक्षी जोशी, पहली प्रतिक्रिया उनकी साक्षी जोशी की डब्ल्यूएफआई के चुनाव रद्द होने की घोषणा के बाद में पहली प्रतिक्रिया, और ये सुनिए, केंद्रीय खेल मंत्रालय द्वारा भारतीय कुश्ती महासंघ डब्ल्यूएफआई की नवनिर्वाचित कुश्ती संघ को निलंबित करने पर पहलवान साक्षी मलिक ने कहा कि यह पहलवानों के बेहतरी के लिए हुआ है। हम तो कह रहे थे कि यहां बेटियों और बहनों की लड़ाई है, ये पहला कदम है, ये न्याय के लिए पहला कदम है। ये sakshimalik की तरफ से कहा गया है कि हम तो लड़ ही रहे थे पहले से बहन बेटियों की लड़ाई, और ये पहलवानों की बेहतरी के लिए हमने किया है, कुश्ती संघ को बृजभूषण के चुंगल से आजाद कराने के लिए हमने किया है। और इस मामले को लेकर के जो अभी नए नवेले अध्यक्ष चुने गए, बेचारे एक माला में थे बृजभूषण के सामने, संजय सिंह, उनकी प्रतिक्रिया सुन लीजिए। संजय सिंह कह रहे हैं, जिनको डब्ल्यूएफआई ने अभी नया अध्यक्ष चुना था, वो कह रहे हैं कि मैं फ्लाइट में था, मैं फ्लाइट में था, अभी तक मुझे कोई पत्र नहीं मिला है, मुझे पहले पत्र देखने दीजिए, उसके बाद में मैं कोई टिप्पणी करूंगा। तो साहब का अब नेटवर्क फ्लाइट मोड में चला गया है। ये फ्लाइट मोड में इनका नेटवर्क है, वो नेटवर्क अब जो है वो का रेंज में आएगा कि नहीं आएगा, अब तो लग रहा है इनकी सिम कार्ड ही जो है वो बदल दी जाएगी। इनकी सिम कार्ड अब बदल दी जाएगी। इनकी सिम कार्ड ऐसा लग रहा है कि एक्सपायर हो जाएगी यहां से, और अब नई सिम कार्ड लगेगी, और वो किसकी होगी? महिला पहलवान, उनकी तरफ से कहा जा रहा है, रिक्वेस्ट की जा रही है कि Brijbhushan Singh के दबदबे से इस कुश्ती को बाहर निकालिए और किसी महिला को अध्यक्ष बनाइए, कोई भी महिला खिलाड़ी। और अभी भी ऐसा नहीं था कि ये पहलवान ही अपना नाम का दावेदारी कर रहे थे, एक और महिला पहलवान उन्होंने अपनी दावेदारी की थी, अनीता श्योराण, जो कि कॉमनवेल्थ गेम में गोल्ड मेडलिस्ट रही है, और उनको केवल 7 वोट मिले। बृजभूषण शरण सिंह के आदमी संजय सिंह को 40 वोट मिले। अब सुनिए जो नंदनी नगर का जिक्र अभी बृजभूषण शरण सिंह ने कुछ देर पहले किया है, वो जिक्र आखिरकार क्यों करना पड़ा, और ये तेवर आखिरकार, ये नंदनी नगर ही वो जगह है जहां से पूरा पेच फंसा, और ये नंदनी नगर ही वो जगह है जहां से मामला उल्टा घूम गया। साक्षी मलिक क्या कह रही सुनिए जरा। मैंने कुश्ती छोड़ दी है, पर कल रात से परेशान हूं। वे जूनियर पहलवान क्या करे जो मुझे फोन करके बता रही है कि दीदी इस 28 तारीख से जूनियर नेशनल होने हैं, और वो नई कुश्ती फेडरेशन ने नंदनी नगर गोंडा में करवाने का फैसला लिया है। गोंडा बृजभूषण का इलाका है। आप सोचिए कि जूनियर महिला पहलवानों में किस माहौल में वहां पर लड़ने के लिए जाएंगी। क्या इस देश में नंदनी नगर के अलावा कहीं पर भी नेशनल करवाने की जगह नहीं है क्या? समझ में नहीं आ रहा मैं क्या करूं। यहीं से जो है वो पूरा माजरा इकट्ठा होता है। नए सिरे से यहां से जो है वो पूरा खेल खड़ा हुआ और पूरा कार्यक्रम यहीं से तैयार हुआ। ये दरअसल डब्ल्यूएफआई के जो नए अध्यक्ष बने संजय सिंह, ये संजय सिंह ने नेशनल टूर्नामेंट, नेशनल टूर्नामेंट करवाने के लिए फैसला किया कि नंदनी नगर गोंडा के अंदर, नंदनी नगर गोंडा के अंदर टूर्नामेंट होगा। और इस टूर्नामेंट के लिए ये देखा गया कि बृजभूषण शरण सिंह चाहता था, इसीलिए उसी के इलाके में उसकी जीत के तौर पर वो इसको दिखाना चाहता है। लेकिन साक्षी मलिक ने इसको लेकर के आवाज उठाई और उसके बाद में बजरंग का इस पर जवाब आया। बजरंग ने कहा कि खेल का मैनेजमेंट करने वाली कुश्ती फेडरेशन ने 24 घंटे के अंदर ही यह दिखा दिया कि उन्होंने किस लिए फेडरेशन पर दबदबा बनाया है। दबदबा इसलिए बनाया था कि कुर्सी और कुश्ती वो मेरे ही इलाके में रहेगी, कुर्सी और कुश्ती पर मैं ही रहूंगा, और कुश्ती और कुर्सी वहीं पर रहेगी जहां पर बृजभूषण रहेगा, और जहां पर बृजभूषण चाहेगा वहीं पर कुश्ती और कुर्सी रहेगी।
और यही हुआ साहब। अब देखिए, विनेश फोगाट आखिरी इस पूरे प्रकरण के अंदर कील ठोकने का काम किसी ने किया तो विनेश फोगाट के इस ट्वीट ने किया। विनेश फोगाट लिखती है कि किसी खिलाड़ी के मरने पर रोने का इंतजार करना अभी, आपका नया भारत देश मुबारक हो महिलाओं के सम्मान में। इस ट्वीट ने कील ठोकने का काम किया। विनेश फोगाट ने जो लाइन लिख दी, उस लाइन ने देश में करोड़ों लोगों को, करोड़ों लोगों को हिला करके रख दिया। और कल एक खबर आती है, ये खबर आप देखिए, पहलवान वीरेंद्र यादव, पहलवान वीरेंद्र यादव गूंगा पहलवान के नाम से मशहूर हैं, इन्होंने भी अपना पद्मश्री पुरस्कार लौटाने की घोषणा कर दी। तो इसके बाद में यह माना जाने लगा कि अब तो, अब तो यह तय है कि इस देश में अवार्ड वापसी की एक झड़ी लग जाएगी। और जिस तरह से पहले असहिष्णुता को लेकर के साहित्यकारों ने अपने अवार्ड वापसी किए, देश के अलग-अलग हस्तियों ने अपने अवार्ड वापसी किए, उसी तरह से खेल जगत में भी अवा-, अवार्ड वापसी की एक मुहिम चलेगी। और सरकार अब चुनाव सर पर है, कोई रिस्क नहीं लेना चाहती है। सरकार चाहती है कि लोग मंदिर की फिजाओं में और मंदिर की खबरों में रहें, सरकार को लेकर के अच्छी अच्छी खबरें आए, किसी प्रकार से नया कोई आंदोलन खड़ा ना हो, कोई कहीं पर चीजें नहीं होनी चाहिए। अगर उसके लिए हमें कुछ चीजें इधर उधर मैनेज करनी भी पड़ेंगी, हम लोग उसके लिए तैयार हैं। वही होता हुआ दिखाई दिया और सरकार ने फिर ये फैसला ले लिया। अब इसके बाद में जो आखिरी इस पूरे मामले में कड़ी है, जहां पर जाकर के मामला वाकई ढंग से निपटेगा, वाकई वहां पर यह मामला जाकर के अगर खत्म होता है तो वहां पर होगा। वो क्या मामला है? वो है यह खबर, बृजभूषण शरण सिंह, उसको लेकर के दिल्ली पुलिस का जवाब था कि बृजभूषण शरण सिंह पर आरोप साबित करने के लिए काफी सबूत है। यह दलील दिल्ली पुलिस की तरफ से दी गई थी। दिल्ली पुलिस ने कहा था बृजभूषण पर आरोप साबित करने के लिए काफी सबूत हैं। दिल्ली पुलिस इस बात को कहती है। यौन उत्पीड़न मामले में दिल्ली पुलिस ने अदालत में दलील दी। पुलिस ने कहा बृजभूषण शरण सिंह को पता था कि वो क्या कर रहे हैं, पर जब उन्हें भी मौका मिलता था, पर जब भी उन्हें मौका मिलता था वो महिलाओं के यौन उत्पीड़न की कोशिश करते थे। जानबूझ करके महिलाओं के उत्पीड़न की कोशिश की गई, यह कहना है दिल्ली पुलिस का। यह कहना है दिल्ली पुलिस का कोर्ट के अंदर अपनी दलीलों में। तो आज इन दलीलों को मान लें तो बृजभूषण शरण सिंह के पास में बचने के लिए इंच भर भी जगह नहीं है।
इंच भर भी। और जिस पार्टी का, जिस सत्ता का संरक्षण या जिस पार्टी का, जिस सत्ता का हाथ बृजभूषण शरण सिंह के सर पर रखा हुआ था, क्या अब वो भी हटने जा रहा है? और इसीलिए जेपी नड्डा ने मिलने के लिए बुलाया है और जेपी नड्डा से इसीलिए मिलने के लिए बृजभूषण शरण सिंह पहुंचे हैं। सुनिए जरा उस वक्त में पुलिस ने क्या आ, क्या कहा था कोर्ट के अंदर। महासंघ डब्ल्यूएफआई के पूर्व अध्यक्ष और bjp सांसद बृजभूषण शरण सिंह को पता था कि वो क्या कर रहे हैं, पर उन्हें जब भी मौका मिलता था वो महिलाओं के यौन उत्पीड़न की कोशिश करते थे। दिल्ली पुलिस ने यह दलील राउज एवेन्यू की उस मजिस्ट्रेट कोर्ट के सामने दी जो इस मामले में आरोप तय करने के संबंधित पक्षों की बहस को सुन रही है। अभियोजन पक्ष की दलीलें रखते हुए एडिशनल पब्लिक प्रोसिक्यूटर अतुल श्रीवास्तव ने अदालत में कहा कि सवाल यह नहीं है कि पीड़ित लड़की ने कोई प्रतिक्रिया दी या नहीं दी, सवाल यह है और उनके साथ में गलत किया गया। सवाल यह है कि उनके साथ में गलत किया गया। जो सबूत और साक्ष्य पेश किए गए हैं वह बृजभूषण के खिलाफ है, आरोप तय करने के लिए पर्याप्त हैं। Additional chief metropolitan magistrate Harjeet Singh Jaspal ने विस्तार से पुलिस की दलीलें सुनी और आगे की सुनवाई के लिए 7 अक्टूबर की तारीख तय कर दी। पुलिस ने अपनी दलीलों के समर्थन में 3 जजमेंट रेफर किए। अभियोजन ने शिकायतकर्ता के साथ दिल्ली में डब्ल्यूएफआई के दफ्तर में हुई घटनाओं का जिक्र किया और कहा कि इन शिकायतों का क्षेत्राधिकार दिल्ली में ही बनता है। तो दिल्ली पुलिस ने इस मामले को लेकर के अलग-अलग जगह दबिश दी थी। लखनऊ में, दिल्ली में, हरिद्वार में, अलग-अलग जगह पर इस मामले को लेकर के दबिश दी गई थी। और अब दिल्ली पुलिस कह रही है उस वक्त में कि काफी सबूत है। तो अब लोग इंतजार कर रहे हैं, देश इंतजार कर रहा है कि ये आप भी मान रहे हैं कि दबदबा वाले आदमी जो इतना बड़ा प्रकरण होने के बाद, देश और दुनिया में इतनी थूथू होने के बाद, इतनी किरकिरी होने के बाद में भी अपना दबदबा कायम करवा रहा है और खुलेआम कह रहा है दबदबा कायम है, तो इसका मतलब यह है कि उस वक्त में जो लड़कियों की तरफ से, महिला पहलवानों की तरफ से जो बात कही गई थी, वो फिर पहली दृष्टि के अंदर हर आदमी ये समझ सकता है कि 100% सही बात कही गई थी। बृजभूषण के ऊपर 100% सही सबूत, सही आरोप वहां पर लगाए गए थे और अब सबके सामने चीजें आ गई है। तो क्या बृजभूषण शरण सिंह को अब सीधे तौर पर जेल भेजने की तैयारी हो गई है?
क्या बृजभूषण शरण सिंह पर से, उनके सर से bjp हाथ हटाने जा रही है? और क्या बृजभूषण शरण सिंह आखिरी कोशिश में अब है? और बृजभूषण शरण सिंह वो दिल्ली में जेपी नड्डा से मिलकर के अपना चुनावी गणित बताने के लिए पहुंचे हैं। क्या bjp चुनावी गणित का ज्यादा ख्याल करेगी या महिला पहलवानों की भावनाओं का ज्यादा ख्याल किया जाएगा? क्या बृजभूषण शरण सिंह को लेकर के जो फजीयत हुई है और जिस तरह से bjp उसके तमाम नेता जाटों के अपमान की जो दुहाई दे रहे थे, अब उनके पास में एक मौका है जाटों की बेटियों के साथ में न्याय करने का, बृजभूषण शरण सिंह को पार्टी से बाहर करने का। क्या bjp ये हिम्मत दिखा पाएगी? बृजभूषण शरण सिंह को क्या पार्टी से पहले दिल्ली में भाजपा वो बाहर करेगी? bjp अपनी पार्टी से बृजभूषण शरण सिंह को बाहर करेगी? बृजभूषण शरण सिंह को क्या जेल भेजने की अब आखिरी कवायद वो शुरू होगी? क्या महिला पहलवानों की अब दोबारा से खेल के अंदर वापसी होगी? क्या चुनाव के अंदर दोबारा से अगर चुनाव होते हैं तो महिला अध्यक्ष बनाई जा सकती है? क्या बृजभूषण शरण सिंह का जो परिवार है वो दबदबा कायम करने के लिए कोई नया अब यहां पर उपाय लगाता है, कोई नई यहां पर जो है वो स्कीम निकाल करके, कोई नई योजना बना करके अब सामने आता है? ये सारे सवाल हैं। अब आप बताइए, इस खबर में सारी चीजें मैंने आपके सामने रख दी हैं। अब आप बताइए आप इसको किस तरह से देखते हैं, क्या कुछ होना चाहिए, आप क्या समझते हैं, आपकी राय क्या है? नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राय लिख करके जरूर बताइए। इस वीडियो को खूब शेयर कीजिए, लोगों तक पहुंचाइए, क्योंकि डिटेल में हम लोग बात कर रहे हैं और डिटेल में शायद और लोग बात नहीं कर रहे होंगे। तो डिटेल में यह खबर मैंने आपको समझाने की पूरी कोशिश की है। आप इस खबर को आगे लोगों तक पहुंचाइए और इसी तरह की तमाम खबरों के लिए online news india को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में जो बेल आइकन है, घंटी है, उसको जरूर दबाइए, ताकि जैसे ही कोई खबर अपलोड करें उसकी नोटिफिकेशन सीधे सबसे पहले आपको मिल सके। अगर ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक कीजिए, फॉलो कीजिए और इस खबर को शेयर कीजिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।